दोस्तों स्वागत है सभी का exams with MS YouTube channel पर। आज की इस वीडियो में DNA और RNA के कंपोनेंट्स देखेंगे, क्या रिलेशन होता है आपस में इन कंपोनेंट्स का, केमिकल स्ट्रक्चर क्या होता है, किन किन चीज़ों से DNA बनता है या RNA बनता है, न्यूक्लिक एसिड क्या होते हैं, सभी चीज़ें समझेंगे आज की इस छोटे से वीडियो में। बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट मैं आपको समझा दूंगा, कभी नहीं भूलोगे DNA और RNA में अंतर या न्यूक्लियोटाइड और न्यूक्लियोसाइड में अंतर। इस फ्लो चार्ट के माध्यम से, इस फ्लो चार्ट के द्वारा ऐसा समझोगे दोस्तों, कभी नहीं भूलोगे। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर वीडियो को आपको एंड तक देखना है, एंड तक नहीं देखोगे तो चीज़ें समझ में नहीं आएंगी। न्यूक्लिक अम्ल क्या होते हैं, सबसे पहले देखते हैं कि न्यूक्लिक अम्ल दोस्तों DNA और RNA दो तरह के न्यूक्लिक अम्ल होते हैं जो कोशिकाओं में पाए जाते हैं, चाहे वो पौधों की कोशिकाएं हों, प्लांट सेल्स हों या फिर जंतुओं की कोशिकाएं हों, एनिमल सेल्स हों। तो यहाँ पर एक प्रकार का कार्बनिक यौगिक पाया जाता है, जटिल कार्बनिक यौगिक होते हैं जो कि नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिक होते हैं। जटिल नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिक, यौगिक कंपाउंड्स होते हैं, नाइट्रोजनस कंपाउंड्स, जिनको हम न्यूक्लिक एसिड कहते हैं। अब ये न्यूक्लिक एसिड दो तरह के होते हैं बेस्ड ऑन कौन सी शुगर इसमें पाई जाती है। डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड जिसमें डीऑक्सीराइबोज शुगर होगी, और दोस्तों RNA राइबोज शुगर इसमें होगी, राइबो न्यूक्ली न्यूक्लिक एसिड। तो RNA का फुल फॉर्म राइबो न्यूक्लिक एसिड और DNA का full form deoxyribose nucleic acid. तो ये इन दोनों का हो गया फुल फॉर्म। अब दोस्तों जिस तरह से घर बनता है हमारा ईंटों के द्वारा, ईंट उसकी यूनिट होती है, इस तरह से हम कह सकते हैं जो हमारा मकान बनता है या फिर जो हाउस बनते हैं तो वो ईंटों से बनते हैं। तो उसकी इकाई यूनिट क्या होगी, उसकी यूनिट होती है एक ईंट, एक ब्रिक। इसी तरह से अगर हम कोई चेन बनाएंगे तो उसका एक यूनिट क्या होगा, उसका एक यूनिट उसकी एक कड़ी होगी। तो यूनिट इसी तरह से न्यूक्लिक अम्लों के जो यूनिट होते हैं उन्हें न्यूक्लियोटाइड कहते हैं, ठीक है, न्यूक्लियोटाइड कहते हैं। तो न्यूक्लियोटाइड से मिलकर ये बने होते हैं न्यूक्लिक एसिड। अब न्यूक्लियोटाइड भी दो तरह से आपको मिलेंगे। न्यूक्लियोटाइड दो चीज़ों से मिलकर बना होता है और दो तरह के भी होते हैं। DNA में तो न्यूक्लियोटाइड कहलाएगा और RNA में राइबोटाइड्स कहलाते हैं, ठीक है। अब DNA के अंदर जो न्यूक्लियोटाइड होता है वो न्यूक्लियोसाइड कब रहेगा, अगर उससे फॉस्फोरिक एसिड हम निकाल दें। न्यूक्लियोटाइड दो चीज़ों से मिलकर बना होता है, एक होता है न्यूक्लियोसाइड और एक होता है फॉस्फोरिक एसिड वाला जो ग्रुप होता है। Phosphoric acid H three P O four P से इसको शो करते हैं। आपने वॉटसन और क्रिक वाली संरचना देखी होगी इस तरह के वहाँ पर। तो न्यूक्लियोटाइड न्यूक्लियोसाइड और फॉस्फोरिक एसिड से बनता है। फॉस्फोरिक एसिड को अगर हम अलग कर देंगे तो न्यूक्लियोसाइड भी दो चीज़ों से मिलकर बना होता है। एक होती है पेंटोज शर्करा, पेंटोज शर्करा जिसको हम एस से दिखाते हैं, शुगर, ठीक है। अब पेंटोज शर्करा भी दो तरह की होती हैं, डीऑक्सीराइबोज होगी DNA में और राइबोज होगी RNA में। ये पेंटोज शुगर होती हैं। और फिर आते हैं नाइट्रोजन बेस। नाइट्रोजन बेस दो तरह के होते हैं न्यूक्लिक एसिड्स में, एक होते हैं प्यूरिन और एक होते हैं पिरामिडिन। प्यूरिन होते हैं दोस्तों प्यूरिन होते हैं जो कि एडेनिन और ग्वानिन, ठीक है, ए और जी से इनको प्रदर्शित करेंगे। और पिरिमिडीन होते हैं, तीन पिरिमिडीन बेस होते हैं, थाइमिन, साइटोसिन और यूरेसिल। और DNA RNA में अंतर एक बहुत बड़ा आपको यहाँ से पता होगा कि DNA में थाइमिन के स्थान पर, सॉरी DNA में तो थाइमिन पाया जाता है, लेकिन RNA में थाइमिन की जगह पर बस यूरेसिल आ जाता है। ये चेंज आपको देखने को मिलेगा। ये डबल रिंग नाइट्रोजनस बेस होते हैं, ये सिंगल रिंग नाइट्रोजनस बेस होते हैं। इनका केमिकल स्ट्रक्चर अगर आप देखोगे ढंग से, केमिकल स्ट्रक्चर अगर आप 12th तक पढ़ रहे हो तो कोई ज़रूरी नहीं है, 9th 10th 11th 12th में पढ़ रहे हो तो केवल इस तरह से अगर आप केमिकल कॉम्पोजिशन समझोगे DNA RNA का तो काम चल जाएगा। न-, नीट वीट पढ़ रहे हो तो थोड़ा डिटेल में स्ट्रक्चर देख लो कि भाई पिरिमिडीन रिंग्स कैसे बने हुए हैं, प्यूरिन रिंग कैसे बने हुए हैं, क्या स्ट्रक्चर है इसका, किस तरह से ये राइबो न्यूक्लियोटाइड में जुड़े होते हैं। अब ये दोस्तों पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन बनाती हैं, दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन बनाते हैं। कौन? न्यूक्लियोटाइड। न्यूक्लियोटाइड आपस में जुड़ जुड़ कर पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन बनाते हैं और दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन दोस्तों इस तरह से हाइड्रोजन बॉन्ड द्वारा आपस में जुड़ के, हाइड्रोजन बॉन्ड द्वारा जुड़ के डबल हेलिक्स मॉडल बना देती हैं, जो कि वॉटसन और क्रिक ने बताया था, वो आपको अच्छे से पता होगा। ए हमेशा जुड़ा होता है दोस्तों टी से डबल बॉन्ड के साथ और जी हमेशा ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ, hydrogen bond not covalent bond, तीन हाइड्रोजन बॉन्ड से जी सी से जुड़ा होता है। यूरेसिल में दोस्तों RNA में यूरेसिल होगा, वो सिंगल स्ट्रैंड रचना है, तीन तरह के होते हैं, हम जानते हैं RNA. RNA के बारे में यहाँ पर ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन न्यूक्लियोटाइड के बारे में दोस्तों हमने अच्छे से समझ लिया है। दोस्तों ये फ्लो चार्ट आपको पीडीएफ इसका जो पोस्टर है वो हमारे चैनल पर मिल जाएगा। इसको थोड़ा मैं शॉर्ट कर देता हूँ यहाँ पर, इसका स्क्रीनशॉट भी आप इस तरह से ले सकते हो, इस तरह से भी ले सकते हो। तो ये आपको बस इतना ध्यान रखना है, आप आ, आ, आसानी के साथ अंतर कर लोगे। लेकिन अगर आप यही बेसिक स्ट्रक्चर नहीं समझ पाओगे तो फिर आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। तो फिर से मैं आपको ये दिखा देता हूँ कि किस तरह से होता है ये। तो न्यूक्लिक अम्ल दो तरह के, RNA DNA. RNA मतलब राइबोज न्यूक्लिक अम्ल या राइबोज न्यूक्लिक एसिड, और DNA डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड या डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक अम्ल। न्यूक्लिक अम्ल न्यूक्लियोटाइड से बने होते हैं और न्यूक्लियोटाइड को RNA में राइबोटाइड कहते हैं। ठीक है, ये चीज़ एक यहाँ पर हल्की सी मिस है फ्लो चार्ट में, राइबोटाइड कहते हैं। तो न्यूक्लियोटाइड तो DNA बनाएगा ना, DNA की यूनिट है। एक न्यूक्लियोटाइड जो DNA में पाया जाता है वो दो यूनिट से मिलकर बना होता है, न्यूक्लियोसाइड और फॉस्फोरिक एसिड से। अगर हम न्यूक्लियो न्यूक्लियोटाइड से अगर फॉस्फोरिक एसिड वाला ग्रुप निकाल दें या फॉस्फोरिक एसिड को हटा दें, इस कंपोनेंट को हटा दें, तो हमारे पास न्यूक्लियोसाइड बनता है। अंतर देख रहे हो, टाइड और साइड, टाइड बड़ा है, साइड छोटा है, मतलब टाइड एक टाइड में फॉस्फोरिक एसिड ग्रुप भी जुड़ा होगा और साइड में फॉस्फोरिक एसिड को अगर निकाल दें तो फिर न्यूक्लियोसाइड बचता है। न्यूक्लियोसाइड दो चीज़ों से मिलकर बना होता है, एक तो पेंटोज शुगर, DNA में डीऑक्सीराइबोज शुगर होगी, डीऑक्सो, डीऑक्सीराइबोज शर्करा, और नाइट्रोजनस बेस। नाइट्रोजनस बेस दो तरह के होते हैं।
प्यूरिन और पिरिमिडीन। जो प्यूरिन बेस होते हैं वो डबल रिंग नाइट्रोजन बेस होते हैं, नाइट्रोजन आपको मिलेगा हेट्रोसाइकिल स्ट्रक्चर में, और जो पिरिमिडीन होते हैं वो सिंगल रिंग होते हैं। ये आप केमिकल स्ट्रक्चर देखोगे ढंग से तो चीज़ें समझ में आ जाएंगी। तो न्यूक्लियोसाइड को ध्यान से देखना आप, न्यूक्लियोसाइड दो चीज़ों से मिलकर बना हुआ है, एक पेंटोज शुगर से और एक नाइट्रोजन बेस से, नाइट्रोजनी क्षार से। तो अलग-अलग तरह के न्यूक्लियोटाइड बनते हैं और न्यूक्लियोटाइड आपस में जुड़कर पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला बनाते हैं। दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाएं इस तरह से, जो वॉटसन और क्रिक का डबल हेलिक्स मॉडल है, इस तरह से जुड़ के दोस्तों DNA का स्ट्रक्चर बना देती हैं। और ये दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन जो ब-, जुड़ती हैं वो हाइड्रोजन बॉन्ड द्वारा आपस में जुड़ती हैं। एडेनिन हमेशा थाइमिन के साथ डबल हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़ता है। हाइड्रोजन बॉन्ड को एक हम ब्रेक लाइन से, डॉटेड लाइन से हम दिखाते हैं इस तरह से। तो ए हमेशा टी के साथ जुड़ेगा और जी हमेशा सी के साथ जुड़ता है एक त्रिआबंध द्वारा, ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड द्वारा। अब RNA में अंतर क्या होगा? अब जो यूरेसिल है, यूरेसिल भी एक कौन सा बेस है दोस्तों? यूरेसिल भी एक पिरिमिडीन बेस है, ये आपको ध्यान रखना है, पिरिमिडीन में आता है। लेकिन RNA में ये थाइमिन को रिप्लेस कर देता है, थाइमिन की जगह पर RNA में कौन सा होता है? यूरेसिल होता है। और वहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि RNA सिंगल स्ट्रैंड स्ट्रक्चर है। RNA एक सिंगल स्टैंड, स्ट्रैंड होता है उसका, सिंगल यानी कि उसमें कोई दो स्ट्रैंड्स नहीं होते हैं, ठीक है, स्टैंडर्ड नहीं स्ट्रैंड, तो दो स्ट्रैंड्स नहीं होते हैं, उसमें एक स्ट्रैंड्स होता है। और तीन तरह के RNA होते हैं, हम जानते हैं, मैसेंजर RNA, एमआरएनए, ठीक है, ट्रांसफर RNA आपने सुना होगा, टीआरएनए, और एक होता है आरआरएनए, ठीक है। ये चीज़ आपको समझनी है। तो ये पूरा स्ट्रक्चर, ये पूरा केमिकल कॉम्पोजिशन होता है, ये कंपोजिशन होता है दोस्तों DNA और RNA का। तो ये चीज़ आप अच्छे से समझ लो। मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि ये पूरा पिक्चर कुछ इस तरह से दिखेगा, मैंने पहले भी दिखाया था आपको। इसका स्क्रीनशॉट ले लो, अच्छे से समझ लो। एक बार मैं इस तरह से भी आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं आप। तो ये, ये रिलेशन है आपस में इन कंपोनेंट्स का। तो इसका पीडीएफ जो ये पिक्चर है आपको ये हमारे Telegram Channel पर भी मिल जाएगी। जो Telegram Channel का दोस्तों लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ पे जैसे ही आप जाओगे तो वहाँ पर आप उस पर क्लिक करना तो आप हमारे Telegram Channel पर पहुँच जाओगे। Telegram Channel पर दोस्तों बाकी भी मॉडल पेपर, question paper, tips, tricks, tutorials, कोई एजुकेशनल न्यूज़, UP Board से रिलेटेड न्यूज़ आपको वहाँ पर लगातार पीडीएफ के माध्यम से भी देख-, देखने को मिलती रहती हैं, तो वहाँ पर ज्वाइन कर लेना। तो कैसी लगी ये वीडियो आप Comment Box में ज़रूर बताना। कोई क्वेश्चन हो, कोई क्वेरी हो DNA और RNA से रिलेटेड तो हमें ज़रूर बताना। साथ ही साथ हम जानते हैं कि DNA और RNA तो एक ऐसा क्वेश्चन है जिस पर हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है। कोई चीज़ तैयार करना ना करना, 9th में, 10th में, 11th में, 12th में, अगर आप Biology पढ़ते हो, आप Chemistry पढ़ते हो, Chemistry में भी इम्पोर्टेंट है।
twelfth, eleven twelfth में Chemistry में और 10th में और 9th में Biology में, कि DNA RNA ना पढ़ो तो ये बात गलत हो जाएगी। DNA RNA तो हर बार दोस्तों छपता ही छपता है, तो इतना करना है बस आपको। और आपके दोस्तों चार छः या फिर तीन नंबर दो नंबर इस तरह का क्वेश्चन आपका बिल्कुल हंड्रेड हंड्रेड परसेंट पक्का मान लिया जाएगा, मतलब आता ही है यार, आता ही है। तो बस आपको ये करना होगा। सो गाइज मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट में ज़रूर बताना। Thanks for watching and listening me and good luck for your future दोस्तों। Thank you and bye bye.